इमरजेंसी के अंदर जब जनता पार्टी बनी उस समय हमने पूरे राजस्थान के अंदर रोते रोते फिरे हम।
हाँ हाँ,
कांग्रेस आनी है आपकी
कांग्रेस आनी है।
राजस्थान में, तो राजस्थान में आनी है, मध्य प्रदेश में आनी है और यहाँ छत्तीसगढ़ में आनी है। ये सब जगह ये पलटी खाएगी आपकी। अरे भाई मोदी जी मेरे तो खास थे, लेकिन अब यूं हाथ ऊंचे करते हैं खाली।
कोई भी सरकार हो, ये व्यापारी का पूरा ध्यान देवे, व्यापारी को परेशान ना करे और थोड़ी सफाई का भी ध्यान देवे। वे पहले भी वो मुख्यमंत्री रह चुके हैं और उनको सब ध्यान है कैसे क्या करना है। वो चलाते अच्छे चलाते, वो भी सरकार अच्छी चलाते हैं।
हम अभी इस वक्त हैं अजमेर जिले के ब्यावर विधानसभा क्षेत्र में। अभी हम लोग जा रहे थे, अजमेर की ओर जा रहे थे और हमें बीच में एक स्वीट का शॉप दिखा, मिठाई की दुकान दिखी, वहाँ पे हमने रुका। और आपको बता दें कि यहाँ पे पिछले दो हज़ार तीन, फिर उसके बाद अठारह और तेरह बीजेपी की सरकार रही है, ठीक है। और अभी भी बीजेपी की मतलब सरकार नहीं, यानी कि यहाँ पे बीजेपी के कैंडिडेट यानी कि जो विधायक हैं वो वो यहाँ से जीते हैं दो हज़ार अठारह में, दो हज़ार तेरह में। लेकिन यहाँ का माहौल क्या है, कैसा है, हम इनसे जानेंगे। हमारे साथ यहाँ के जो शॉप के जो मालिक हैं वो हमारे साथ जुड़े हुए हैं, जो ऑनर हैं उनसे बात करते हैं, क्योंकि इनके पास काफ़ी प्रकार के लोग, यहाँ के जो लोकल लोग होते हैं वो भी आते होंगे और इनसे बात करते होंगे। राजनीति पे तो चर्चा हर दुकान में होती है, तो यहाँ पे क्या होती है और क्या कुछ माहौल है इस विधानसभा क्षेत्र का, ये इनसे जानते हैं। क्या लग रहा है सर, इस विधानसभा क्षेत्र में क्या है?
हाँ, माहौल अच्छा है, कांटे की टक्कर है।
कांटे की टक्कर।
हाँ, निर्दलीय में और हाँ
निर्दलीय निर्दलीय जो थे,
बीजेपी काउंटर दो दो निर्दलीय है, एक वो शंकर सिंह जी है जो बीजेपी का है।
अच्छा, और ऐसे राजस्थान में क्या चल रहा है, राजस्थान में क्या लगता है पूरे राज्य का अगर देखा जाए
हाँ, ये टक्कर वाला ही है। सरकार रिपीट भी हो सकती है, नहीं भी हो सकती है, दोनों बात है।
सरकार रिपीट, मगर सरकार क्यों रिपीट हो सकती है, कैसे,
काम अच्छा है गहलोत साहब का। हाँ, योजना अच्छी लगी।
कौन सी योजनाएं आपको अच्छी लगी है, मतलब क्या लगा है कि रिपीट हो सकती है?
योजना तो जो बहुत सारी निकली हो जैसे ये बीमा बीमे की है और पशुधन का है। अभी गायों के लिए लंपी में अच्छा सहयोग करा उन्होंने, लंपी रोग हुआ गाय का।
एक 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 योजना इनकी चल रही है अशोक सरकार की, चिरंजीवी योजना। और चिरंजीवी योजना के बारे में आपको कुछ पता है?
हाँ ना,
और एक केंद्र सरकार की भी योजना चल रही है, आयुष्मान योजना।
हाँ, वो पाँच लाख की है सर, ये पच्चीस की है। हाँ
क्या लगता है कि आ, फिर से रिपीट हो?
हाँ हो सकता है, नाइन्टी परसेंट हो सकता है। फिर आगे देखो क्या होता है।
आपको क्या लग रहा है सर?
मतलब
आप आप पहले अपना परिचय दे दें।
मेरा नाम महेंद्र मारोटिया है, मैं एक व्यापारी आदमी हूँ। बस मेरा ये कहना है कोई भी सरकार हो, ये व्यापारी का पूरा ध्यान देवे, व्यापारी को परेशान ना करें और थोड़ी सफाई का भी ध्यान देवे। क्या सारी सफाई हम खुद करेंगे तो, लेकिन बाहर जो हमारे रोड है उनके थोड़ा ध्यान सरकार को भी कर, करनी चाहिए। और हमारे पास में गार्डन है, उसमें बहुत ज़्यादा गंदगी रहती है, तो वहाँ भी थोड़ा ध्यान देवें। सरकार को चल रही है अच्छी चल रही है, नहीं आवे वो भी अच्छी आएगी। हमारे
अच्छा, अभी जो सरकार चल रही है वो कैसी है?
अभी चल रही जो अच्छी चल रही है, और हम सोचे थोड़ा मतलब ये भी अगर आओ तो ध्यान देवे, अच्छा करे थोड़ा, और ये परिवर्तन हो तो वो भी थोड़ा अच्छा करें। हम व्यापारी संघ है, हम हमारा वोट बहुत अमूल्य है, हम सोच समझ कर देंगे। और पहले सरकार चल रही है वो भी अच्छी थी।
क्या लगता है इस बार फिर से अशोक गहलोत सरकार बरकरार रहेगी?
आपके देखो यहाँ पे चल रही है कांटे की टक्कर चल रही है। गहलोत साहब ने भी खूब मेहनत करी है और बीजेपी पार्टी ने भी खूब मेहनत करी है। संघर्ष दोनों पार्टी की जारी है। और
अशोक गहलोत अशोक गहलोत की जो योजनाएं हैं उसको मतलब उससे लोगों को लाभ मिला है, उनकी जो योजनाएं हैं क्या वो जमीन पे आई है, काम किया है?
भाई वे पहले भी वो मुख्यमंत्री रह चुके हैं और उनको सब ध्यान है कैसे क्या करना है। वो चलाते अच्छे चलाते, वो भी सरकार अच्छी चलाते हैं। लेकिन अभी थोड़ा मतलब थोड़ा व्यापारी लोग बहुत परेशान है मतलब थोड़ा। तो मैं ये बोलूँ आने वाली सरकार कोई भी हो, चाहे कांग्रेस हो चाहे बीजेपी हो, व्यापारी लोग का पूरा ध्यान देवे, उनका समर्थन करें। हम सारा मतलब पूरा मतलब ये देश व्यापारी से ज़्यादा चल रहा है। ये
व्यापारियों को ध्यान दे, ये ज़रूरी बात है, क्योंकि व्यापारी के ही इनका कहना है कि व्यापारी की वजह से पूरा देश चल रहा है, जो कि कहीं ना कहीं सही भी है, मगर व्यापारियों को ध्यान दे।
व्यापारी मतलब बहुत परेशान है।
मगर आप ऑफ कैमरा कह रहे थे कि मोदी से अच्छा काम कर रहे हैं गहलोत,
हाँ हाँ कर रहे हैं तो।
किससे?
हाँ गहलोत भी प्रधानमंत्री की तरह अच्छा काम कर रहे हैं मतलब। हाँ हाँ
प्रधानमंत्री से अच्छा काम लगता है कि फिर से दो हज़ार तेईस में गहलोत की सरकार बनी।
हाँ बन सकती है। हाँ हाँ
मतलब अभी हम लोग ये विधानसभा क्षेत्र जो है वो ब्यावर विधानसभा क्षेत्र है और यहाँ पे आपको मैं बता दूं बीजेपी के प्रत्याशी यानी कि जो बीजेपी से कैंडिडेट दो हज़ार अठारह में खड़े हुए थे शंकर सिंह, वो जीते थे, शंकर सिंह रावत वो जीते थे और यहाँ के वो विधायक बने थे और अभी तक वो विधायक हैं। और विधायक यहाँ के जो हैं बीजेपी के, उनका कार्यकाल अगर देखा जाए तो कैसा रहा, वो काम किए हैं
ठीक ठाक रहा है, इतना बढ़िया भी नहीं रहा, इतना घटिया भी नहीं था।
ना? बढ़िया रहा,
हाँ ना घटिया, हाँ ठीक ठाक। सिटी के लिए थोड़ा कम करा उन्होंने,
सिटी के लिए थोड़ा कम किया है। तो क्या लगता है जो बीजेपी
विकास कम हुआ, मतलब विकास कम हुआ। हाँ
बीजेपी के यहाँ पे विधायक हैं और
कांग्रेस के जो विधायक थे ना उनके मुकाबले इनका काम कम रहा।
कांग्रेस
तीन काल में, तीन कार्यकाल में
तीन कार्यकाल में कांग्रेस से जो विधायक थे
उनसे, हाँ उनसे कमजोर है इनका काम, अच्छा नहीं करा ज़्यादा।
सुना आपने कि जिस हिसाब से कहा जा रहा है कि कांग्रेस का जो कार्यकाल था उसके हिसाब से बीजेपी के यहाँ पे जो विधायक है उनका जो कार्यकाल है उसके हिसाब से इन्होंने बहुत काम अच्छा नहीं किया है, लेकिन हाँ ठीक ठाक किया है ऐसा कहा जा रहा है। शहरी क्षेत्र में काम नहीं किया गया उस हिसाब से जिस हिसाब से इन्हें अपेक्षा थी। शायद अपेक्षा के हिसाब से कोई काम नहीं किया जाता है, जो अपेक्षा रहती है वो नहीं हो पाती। लेकिन फिर भी हम अभी और भी लोगों से बात करेंगे, इस इस विधानसभा क्षेत्र का क्या मूड है ये भी जानने की कोशिश करेंगे। आप हमारे साथ बने रहें। ये ब्यावर विधानसभा क्षेत्र में क्या लग रहा है आप आ, मतलब बहुत समय से यहाँ पे रह रहे हैं आप?
ऐसा है, मेरी बात सुनो, करीब करीब ऐसा लग रहा है कि ये है ना, बीजेपी जाएगी,
थोड़ा तेज, थोड़ा। बीजेपी जाएगी,
कांग्रेस आनी है आपकी
कांग्रेस आनी है
राजस्थान में। तो राजस्थान में आनी है, मध्य प्रदेश में आनी है और यहाँ छत्तीसगढ़ में आनी है। ये सब जगह ये पलटी खाएगी आपकी। अरे भाई मोदी जी मेरे तो खास थे, लेकिन अब यूं हाथ ऊंचे करते हैं, खाली हाथ ऊंचे करके खिलाड़ी बनाते हैं। वो जमाने नहीं, अब आजकल सारे होशियार हो गए। वोट देने वाले इतने होशियार हैं कि आपको क्या बोलेंगे उस रोज मेरे जैसे ही जो करूँगा। पहले कोई टाइम था जो हम जाते थे ना गाँव में, तो इकट्ठे होकर के ऐसे दस आदमी लिए कहते इसको ही निकालना है, हाँ यही निकलेगा, धोखा नहीं करते थे। अब आजकल कोई वो गारंटी नहीं है कि मैं आपके साथ ही हूँ, शाम को साथ हूँ, सुबह निकल जाऊँगा।
तो अभी कौन निकल रहा है?
अभी तो यही निकलेगा मुख्यमंत्री गहलोत भी आएगा
गहलोत। अच्छा, ब्यावर सीट ऐसा माना जाता है जहाँ पे कांग्रेस कब से नहीं सत, मतलब यहाँ पे विधायक बना पाई है या नहीं जीत पाई है, तो इस बार क्या लगता है?
भाई। कहाँ ब्यावर में तो शंकर सिंह तीन साल से बीजेपी का आ रहा है, वो गांवों की तरफ से आता है, ब्यावर से नहीं आता है। लेकिन गांव में उसका एक मुश्त वोट पड़ता है और दूसरों को नहीं घुसने देता वो।
अच्छा,
उसकी भाईबंदी है वहाँ, तो वो राजनीतिक उसकी अलग ही। वो पहले बहुत दुख देखा हुआ आदमी है, पत्थर फोड़ा हुआ है।
ये चल रहा है अभी अशोक गहलोत की योजनाओं का जो हो रहा है ना वो बहुत चर्चा में आ रहा है कि उनकी योजनाएं बहुत अच्छी चल रही है, तो उसके बारे में आप सुने? मतलब
बिल्कुल बढ़िया चल रही है। वो दरवाजे खोल रखे हैं सारे, ले जाओ आ जाओ और खाओ पियो मजे करो। वो जानता है आऊँगा तो सौ टका, और फिर भी नहीं आऊँ तो मेरा नाम तो रहेगा कि मैं क्या कर रहा हूँ, क्या करके गया।
अरे मरने वाला दादा होता है, वो कुछ देके जाएगा आपको, तो आप पीछे से ये तो कहोगे कि मेरे को दे गया ये।
मतलब ये कि अगर अशोक गहलोत की सरकार नहीं बनती फिर भी उन्हें लोग बोलेगा कि इन्होंने मुझे दे के गया।
हाँ, ये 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 ये
तो अच्छा, इससे पहले जो अशोक गहलोत की सरकार से पहले वसुंधरा राजे की सरकार थी, बीजेपी की सरकार थी, तो उस कार्यालय उस
हाँ, वो वसुंधरा वसुंधरा राजे को यहाँ पार्टी को याद करते थे, वसुंधरा को याद नहीं करते थे। हालांकि वो घनी ठकुरानी है, लेकिन याद नहीं करते थे।
हम्म
अब ये तो दिया मैडम भी है, वो जयपुर है, वो अभी तो पहले सा, सांसद के वहाँ नाथद्वारा लड़ी, उसमें मेरा आदमी गया उसके साथ
हाँ हाँ हम्म हाँ।
अभिषेक।
तो यहाँ पे भी एक बीजेपी के ही जो कैंडिडेट थे जो इंद्रप्रस्थ जी, उनको भी टिकट, मतलब वो कह रहे थे कि हमें टिकट मिलेगा बीजेपी से, मगर उन्हें मिला नहीं, तो वो अब इंडिविजुअल बागी होकर के बीजेपी के खिलाफ लड़ रहे हैं।
देखो मेरी बात सुनो, ऐसा नहीं है यहाँ, यहाँ तो शंकर सिंह ही टिकट लाता है। क्यों कि वो हालांकि कांग्रेस वाला पहले पिछले टाइम बराबर टक्कर ली है ये इसका पारस पंच,
हाँ, पारस
तो अब पारस पंच तो लिया है टिकट। मनोज चौहान भी वे कांग्रेसी है, इसका बाप मिनिस्टर था सोहन सिंह।
अच्छा,
मनोज चौहान जो है ना, इसके पिताजी पहले कॉलेज पढ़ते थे, तो मेरा छोटा भाई दोस्त था, तो मैं हालांकि बीजेपी का इमरजेंसी में झंडा लेके चला, फिर भी मैं चुप रहा इसके इसके लिए
हाँ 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 हाँ। अच्छा, आप इमरजेंसी का झंडा वो लेकर के चले।
नहीं मैं चला, वो कहाँ चला।
अच्छा अच्छा,
इमरजेंसी के अंदर जब जनता पार्टी बनी उस समय हमने पूरे राजस्थान के अंदर रोते रोते फिरे हम अजमेर जिले में।
हाँ हाँ, बीजेपी को रोकते फिर।
हाँ,
अच्छा,
तो उस समय भैरू सिंह शेखावत आ गया था, तो भैरू सिंह शेखावत को पांच बत्ती पर नोटों की माला मैं पहनवाता था।
हम्म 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 अच्छा,
कोई टाइम था, मैं बम्बई भी गया हूँ, इसमें इसमें सम्मेलन था ना इनका आर एस एस का वहाँ।
हम्म। अच्छा, आप आ, कह रहे हैं इमरजेंसी की बात कर रहे हैं, इमरजेंसी के दौर में बीजेपी और अभी के दौर की बीजेपी, आपको क्या लग रहा है?
भाई इमरजेंसी में तो कांग्रेस बिल्कुल ही धराशायी हो गई थी। जब जनता पार्टी बनी थी तो तब तो धराशायी हो गई थी, फिर बाद में वापस आई ढाई साल के अंदर वो फेल हो गए।
चले, बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया, ठीक है।